चलिए तापको सिदली चुलते राहूल गांदी इस वक्त प्रेस कॉंफेंस कह रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं आपको सुनाते हैं पर आक्रमन हो रहा है और इसका हमको हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं सवाल मैंने एक ही पूछा था फाउंडेशन पर जाता हूँ अदानी जी की शेल कमपनीज है अदानी जी की शेल कमपनीज है उसमें बीस हजार करोड रुपिया किसी ने इन्वेस्ट किया अदानी जी का पैसा नहीं है अदानी जी का इंफ्रस्ट्रक्चर बिजनिस है पैसा किसी और का है सवाल ये है ये जो बीस हजार करोड रुपे हैं ये किसके हैं ये सवाल मैंने पूछा मैंने पार्लिमंट हाउस में प्रूफ देखे जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बादे में डीटेल में बोला रिष्टा नया नहीं है रिष्टा पुराना है जब नरेंद्र मोदी जी गुजरात के सीम बने थे कब से रिष्टा है और उसके बहुत सारे पब्लिक प्रूफ्स है हवाई जहाद में मैंने फोटो दिखाई नरेंद्र मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे अपने दोस अपने मित्र के साथ पार्लिमंट में मैंने दिखाई ये सवाल मैंने पूछा फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी पॉइंट बाइ पॉइंट कि मैंने कहा कि एरपोर्ट अदानी जी को रूल बदल के दिये गए हैं ये लीजिए रूल की कॉपी जिसको बदला गया है चिट्थी लिखी कोई फरक नहीं पड़ा फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लमेंट में जूट बोला बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये मैंने कहा स्पीकर से मैंने जाके कहा स्पीकर सर पार्लमेंट का नियम है कि अगर किसी मेंबर पर कोई कोई accusation लगाता है तो उस member को जवाब देने का हक होता है मैंने एक चिट्ठी लिखी उस चिट्ठी का जवाब नहीं आया दूसरी चिट्ठी लिखी उस चिट्ठी का जवाब नहीं आया फिर मैं speaker के chamber में गया मैंने speaker sir से कहा speaker sir ये कानून है, ये rule है इन्होंने जूटा अरोप लगाया है मुझे आप बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं स्पिकर सर मुस्कुराते हैं कहते हैं मैं नहीं कर सकता और फिर उसके बाद आपने सब ने देखा क्या हुआ सवाल पूछना मैं बन नहीं करूँगा नरेंदर मोदी जी का अदानी के साथ क्या रिष्टा है और बीस हजार करोड रुपए किस के है मैं पूछता जाओंगा मुझे कोई डर नहीं लगता है इन लोगों से और अगर ये सोचें कि मुझे डिस्क्वालिफाई करके धमका के जेल में डालके मुझे बंद कर सकते नहीं मेरे वो हिस्ट्री नहीं है मैं हिंदुस्तान के लोग तंतर के लिए लड़ रहा हूं और मैं हिंदुस्तान के लोग तंतर के लिए लड़ता रहूंगा किसी चीज से नहीं ड़ता हूं यह सचा है अब आप सवाल पूछे एक एक करके एक करके I'll say it in English also तोज स्वेश्टिंग बीजिए प्रालोम इसके सब्सक्राइब ए प्राम इसक्राइब हैं। फे लिवान इसमेह राप्नाफर्च्ट टॉट ये जंडू सो्नाप्नाफ्निश करेंग argलाव इह आपनु ये ज म produçãokon कर दिशो कि प्रम टोगे मिस्टर भाड़ आड़ी? लेकिषर प्रम टोगे मुटत है कि अजिए प्रिम्निस्टर एल्हाने के लिए यह लागकिछांगा , I gave documentation about the defence industry, about the airports, about statements made in Sri Lanka, about statements made in Bangladesh, pictures of Mr. Narendra Modi sitting with the State Bank Chairman in Australia, and I put this proof on the table. Immediately after that, the BJP started its work. My speech was expunged. I wrote a letter to the Speaker with a detailed explanation on the defence industry, on the airports, with press clippings, supporting documents, legal documents, and said this is the supporting foundation of my speech. I have not made this speech, I have not invented this, this is detailed research, here it is. Nothing happened. Nothing was revoked. My speech today is not part of the record of Parliament. The same, by the way, was done with Mr. Karge. After that, BJP ministers lied about me in Parliament. They made the statement to distract from the Adani issue. The whole game, disqualification, and all these statements are to distract from the central question, whose money is it? 20,000 crores, whose is it? That's the main question. The whole thing is to distract. So, they said that I have asked foreign forces to help India. Most ridiculous statement, I have never made such a statement. You can look at all the conversations I had in the United Kingdom, not one such statement was made. In fact, I said this is India's problem, India has to resolve this problem, right? A minister lies on the floor of the House. I wrote to the Speaker and I said, Speaker, Sir, it is my right as a Member of Parliament when somebody makes an accusation to state my position. Please let me state my position. The first letter is not answered. I then write a second letter with more details, saying the names and what was said. Still no answer. I then go to the Speaker's chamber and I say, Speaker, Sir, what is going on? We live in a democracy. You are the defender of that democracy. Why are you not letting me make my statement? The Speaker smiles and says, I cannot do that. Come and have a cup of tea with me. Right? So, this is the whole drama that is being orchestrated to defend the Prime Minister from the simple question. Whose 20,000 crore rupees, whose 3 billion dollars went to Mr. Adani's shell companies? By the way, sorry, I just need to finish that. I left out a part. Look, I am here defending the democratic voice of the Indian people. I will continue to do that. I am not scared of these threats, of these disqualifications, of these allegations, of these prison sentences. I don't care. I am not scared of them. Okay? These people don't understand me yet. I am not scared of them. They are used to everybody being scared of them. I am not scared of them. Right? And I will continue to ask the question. What is the Prime Minister's relationship with Mr. Adani? It is an old relationship. It is a relationship that began when he was Chief Minister of Gujarat. Mr. Adani constructed the idea of resurgent Gujarat. Organized all that. This is a partnership. It is a close partnership. I am going to keep asking that question. Rahul Joshi. काम है वो मैं करता जाओंगा हाज जी अन्वर अन्वर आज के हिंदुस्तान में आज के हिंदुस्तान में जो पहले राजनेतिक पार्टियों को सपोर्ट मिलती थी मीडिया से मिलती थी बाकी इंस्टिटूशन से मिलती थी वो नहीं मिलती है तो opposition की parties को एकी रास्ता है जनता के बीच में जाने का अजी अन्वर सर भारती जनता पार्टी ने आप पर वो भी सी समुधाय के अपमान का आरूप लगाया है इस पर आप क्या जबाब देना चाहेंगे भारती जनता पार्टी के आप मेरी कोई भी स्पीच देख लीजे मैं वहाँ कह रहा हूँ सब समाज एक हैं सब को एक साथ चलना चाहिए भाई चारा होना चाहिए नफरत नहीं होनी चाहिए हिंसा नहीं होनी चाहिए तो मेरी position बिल्कुल clear है ये OBC का मामला नहीं है ये नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी के रिष्टे का मामला है 20,000 करोड रुपए जो अदानी जी कोई पगानी कहां से मिले उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूँ और उसका जवाब चाहिए BJP द्यान को भरकाने की कोशिश करती है कभी OBC की बात करेगी कभी विदेश की बात करेगी कभी कुछ और बात करेगी कभी Disqualification की बात करेगी मगर सवाल यह है 20,000 करोड रुपए 3,000,000,000 किसका था सन्जे मिश्र और वो अदानी का पैसा नहीं हो सकता सन्जे मिश्र आपने कहा आप दरते नहीं हैं लेकिन State के Target पे है और State आपके खिलाफ है पूरी State पूरी मेशिनरी आपके खिलाफ है ऐसे में आपके सामने चैलेंजर बहुत बड़ा है तो रास्ता क्या है रन नीती क्या है जाय स्ठेट हो चाय कुछ भी हो मैं सच्चाई को देखता हूं मुझे और किसी चीज में इंटरेस नहीं है मैं सच्चाई बोलता हूं राजनेती में ये fashionable बात नहीं है मगर ये बात मेरी खून में है मैं और कोई रास्ता निकानी नहीं सकता हूं तो मेरा काम ये है ये मेरी तपस्या है जिवन की तपस्या है उसको मैं करता जाऊंगा चाहे मुझे डिस्कॉलिफाइ करें मारे पीटे जेहल में डालें मुझे कोई फ़र्ण नी करता मुझे अपनी तपस्या गंदी है इस देश ने इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है शांत हो जाईए इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है प्यार दिया है इज़त दिये इसलिए मैं ये करता हूँ सुप्रिया बीजेभी के जो लीडर्स आप पर अटाइक कर रहे है उस पर आप क्या कहेंगे और इसके लावा वाइनाड वहाँ पर जब से ख़बर गई है कि वाइनाड के लोगों के साथ मेरा परिवारिक रिष्टा है फैमिली प्यार का रिष्टा है तो मैंने सोचा कि मैं वाइनाड के लोगों के लिए अपनी एक चित्थी लिखू उनके लिए कि मेरे दिल में उनके लिए क्या है तो वो तो मैं resolve कर दूँगा उनका देखिए BJP के नेताओं का काम यही है देखिए वो सब नरेंदर मोधी जी से डरते हैं कानन आप जानते हो नरेंदर मोधी जी ने कहा कि देखिए ध्यान अटाना है वो सब जानते हैं धानी जी और नरेंदर मोधी जी का रिष्टा सारे के सारे जानते हैं क्या रिष्टा है सब जानते हैं मगर ड़ते हैं तो अगर नरेंदर मोधी जी नों इनसे का कि भाईया ध्यान उदर करो ध्यान उदर करेंगे मगर सवाल यही है 20,000 करोड रुपे किसका है जैने अंदर जैने अंदर राउल जी पूरी कॉंग्रेस पार्टी सर पूरी कॉंग्रेस पार्टी है कह रही है कि आप चाहे वो गुजरात की कोट ने आपको सजा सुना ही या आपका निलंबन हुआ ये सब कुछ केंदर सरकार प्रधान मंत्री के इशारे पर हो रहा है लेकिन BJP कह रही है कि कानून ने अपना काम किया है तो ये दलील है कि कानून ने आपको सजा दी है और उसी की वज़े से आपका निलंबन भी हुआ है देखे लीगल मैटर है मैं हिंदुस्तान के लीगल सिस्टम को रिस्पेक्ट करता हूँ मैं लीगल मैटर पे इस प्रेस कॉन्फरेंस पे बात नहीं करना जाता हूँ अगर आपके लीगल सवाल होंगे तो आप हमारी लीगल टीम से पूछ लीजिए संजीव वन मिरिट संजीव आपके लीजिए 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 at the next speech that is going to come and they don't want that speech to be in parliament that's the issue that is why first the distraction now the disqualification please don't be confused about this matter there is a there is a deep relationship between narendra modiji and mr adani there is there is a question 20 000 crore rupees have suddenly arrived in mr adani's ज्चेशन से क्वर्ट्वूस अन्हzej श्यूसक्षाए्पर्फटूस। अबलाजे मान बुसक्ती तो उसके बाद बहुत सारे ऐसे विपक्षी दल जो अभी तक कॉंग्रेस से दूरी बना के चलते थे वो भी आपके समर्थन में आए तो आपको क्या लगता है अब वो समय आ गया है जब सारे विपक्ष को एक जुट हो जाना चाहिए मैं उन सब का सब विपक्षी दलों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस बात में हमारी सपोर्ट की और हम सब मिलके काम करेंगे रंजीता उतक्त जिस बयान को लेकर आपको ये सजा सुनाई गई है क्या आपको लगता है आपको अफसोस है उस बयान को लेकर क्या कहेंगे उस बयान पर देखिए अब ये लीगल डिसकशन है उस पे मैं टिपनी नहीं करना चा़ता हूं क्योंकि एकॉर्ट में मामला है मगर मैं मैं जो भी सवाल उठाता हूँ वो सोच समझ के उठाता हूँ राहुल जी अभी कुछी दिन पहले लक्ष द्वीब के सांसर मुहम्मद फैजल के सदस्ता गई थी और बाद में हाई कोट नहीं स्टे कर दिया था अभी उनकी मेंबर से री इंस्टेट नहीं हुई है सुन लिजे अभी उनकी सदस्ता री इंस्टेट नहीं है लेकिन चुनाव आयग ने चुनाव की घोसना करने के बाद उसे रोक दिया था अगर उपरी अजालत से आपको इश्टे मिलता है तो आपको उम्मीद है कि लोगसबाई स्पीकर भी आपकी सदस्यता को बाहल कर देंगे मुझे उमीद में कोई इंट्रेस्टी नहीं है चाहे मुझे सदस्यता मिले ना मिले मैं अपना काम करूँगा अगर ये मुझे permanently disqualify कर दें तो भी मैं अपना काम करूँगा अगर मुझे reinstate कर दें तो भी मैं अपना काम करूँगा मुझे कोई पर्ड नी पर्ता मैं पर्लिमंट के अंदर हूँ या बाहर हूँ, कहां हूँ मैंने आपसे कहा मुझे अपनी तपस्या करनी है मैं उसको करके दिखाऊंगा आपके लिए अपने लिए एक मिनिट रमन एक मिनिट रमन इस नोट अप टो मी इट अप टो कॉंगरेस प्रेजिडेंट कौन जाएंगे राहूल जी, राहूल जी राहूल जी, मेरा सबाब आपके यहां बैठे हैं दोनों मुख्यमंत्रियों का भी अडानी जी से रिस्ता है उनके साथ लेन देन का मामला उसका कहा थे, धन्दे का मामला है लेकिन का मामला क्या बाप कर रहे हैं यह धन्दा रोकेंगे यह जिनके पास जो भी एस्टेट का उनके साथ नाता है जो भी विजनेस चल रहा है, विजनेस रोका जाएगा क्या देखिए, सिंपल सी बात है आप डिस्ट्रैक करने की कोशिच मत कीजिए बीस हजार करोर रुपे अदानी जी की शेल कंपनीज में कहां से आए आप इंक्वाईरी कीजिए अगर बात निकली कि हमारे चिफ मिनिस्टर का पैसा है तो इनको जेल में डाल दीजिए अगर बात निकली तो किसी और का पैसा है तो उसको जेल में डालिए मैडम, मैडम आप लोग तंत्रों को समझे यह जो पैनिक रियक्शन इन्होंने किया है नरेंद्र मोदी जी ने इससे सबसे जादा फाइदा मिलेगा विपक्षो यह इन्होंने हमें हत्यार पकड़ा दिया है यह आप बात समझिये यह मोदी जी पैनिक में आ गए कि बात निकल जाएगी यह 20,000 क्रोड रुपे किसके है यह जानती है कि आदानी जी भ्रष्ट व्यक्ती है अब जनता के मैंड में यह सवाल उटा है कि इस भ्रष्ट व्यक्ती को हिंदूस्तान का प्रधान मंत्री क्यों बचा रहा है यह मतलब अब सब कुछ बीजेपी के लोग नरेंद्र मोधी जी सब कुछ इस वियक्ति को बचाने के लिए क्यों कर रहे हैं। दूसरा सवाल, बीजेपी के लोगों ने कहा कि अदानी पर आक्रमन देश पर आक्रमन है। मतलब इनके माइंड में देश अदानी है और अदानी देश है। बात समझ ये। राउल जी, मेरा सवाल आपसे ये है कि जब आप ये फैसला सामने आया, आपको मैक्सिमम परिश्मेंट जो है इसमें जो सकती है, वो आपके लिए मुकररर की गई। इस पीच कई लोगों ने ये भी कहा, आपके पार्टी के भी एक सांसत ने कहा कि कम से कम जज़ को ये देखना चाहिए था, कि सामने जो शक्स है वो एक गांधी परिवार से आता है, इस पर आप क्या कहेंगों और आपको लगता है, मैक्सिमम परिश्मेंट जो है आपके के इसमें मैक्सिमम परिश्मेंट आपके लिए मुकदर की गई, कि आपको लगता है, इसके पीछे क्या कहना आप, वही मैंने कहा, अगर डिस्ट्रेक्शन करना है, डिस्ट्रेक्शन करना है, मैक्सिमम परिश्मेंट की तो जरूरत है, मिनमम मिनमम परिश्मेंट बात बनेगी मैं तो सोच रहा था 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 पांच साल होते साथ साल होते दस साल होते वो भी मिल जाता मुझे जाए पर पड़ रहा है यार राज़ीब इस अब जाए जाए my my I have only one step and that step is to fight for the truth in this country and to defend the democratic nature of this country Please let me finish Rajdeep unless you want to answer it for me you do that also sometimes yeah so my job as I see it is to defend the democratic nature of this country and I will do whatever I have to do whatever I have to do to defend the democratic nature of this country what does that mean that means defending the institutions of this country that means defending the voice of the poor people of this country that means telling the people of this country the truth about people like Mr. Adani who are basically exploiting the relationship they have with the Prime Minister yeah Pallavi Pallavi please one second let's go look I am see these are legal matters it makes me no difference I told them it makes me no difference if I am disqualified not qualified whatever it makes me no difference disqualify me disqualify me for life put me inside jail I will keep going I will not stop Mr. Gandhi Mr. Gandhi two things here one are you worried or apprehensive about the political relevance of say the opposition do I look worried to you do I look worried to you I am excited I am happy that these people have given me the best gift they could give me and second Mr. Gandhi is that BJP's reaction since yesterday is that if you hadn't torn the ordinance then then perhaps you wouldn't be facing the law today your response to that my response to that is that when somebody is guilty of something they want to distract everybody's attention right if you catch a thief the first thing he says is I didn't do it the second thing he says look there look there look there look there right that's what the BJP is doing we have caught 20,000 crore rupees entering Mr. Adani's companies nobody knows whose money that is that money cannot be Mr. Adani's money he does not generate this type of money so that money has come from someone all this OBC disqualification anti-national all this is to distract from the panic that the Prime Minister is feeling that his relationship with Mr. Adani is going to be exposed let me tell you that relationship is going to be exposed nobody is going to stop that it is going to happen because the opposition is going to press this thing until we find the answer yes Ravie Sissoriya Ji is going to do it Rahul Ji Rahul Ji the judgment came out that BJP has said that you are OBC that you are OBC Ravie look the first attempt came out the second attempt came out the third attempt came out आप इतनी डिरेकली BJP के के लिए क्यूं काम कर रहे हो थोड़ी डिस्क्रेशन से करो यार थोड़ा गूम गाउम के पूछो क्या आपको ऑड़र दिया आए क्या देखो मुश्कुरा रहे है गूम गाउम मैं आपको उधारन देता हू आप थोड़ा गूम गाया हैं कि निकाल नूगल कि बोलो, तेखो ऐसे बोलो पहले, Rahul जी, तो प्रेज, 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 भरीज, प्रेजिय देल, गणिड़ा प्रेज? जैन जो एंट वी हमना जी यह वाहन इकल गई रहोल जी बीजेपी के लोग बार बार ये बाट स्थे एक का थे विटेश प्रेश पाशन दिया तुनों ने का माफि माग विए पार आप में और का हुट बजा रहू और मैंने कहा पारलमन धाउस में कहा कि भाया मुझे बोलने दीजिये ना एक बार तो बोलने दीजिये दो बार चिट्टी लिखी तिसरी बार मैं personally स्पीकर से जा के कहता हूँ तो मेरा जो पॉइंट है इस देश में लोगतंत्र खतम हो गया है इस देश के लोग जो इनके दिल में हैं हमारे दिल में हैं बोल नहीं सकते हैं इस देश के इंस्टिटुशन पर आक्रमन हो रहा है और उस आक्रमन का मेकनिजम क्या है उस आक्रमन का मेकनिजम नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी का रिष्टा है वो foundation है मैं नरेंद्र मोदी जी पर सवाल नहीं पूछ रहा हूँ मैं अदानी जी पर सवाल पूछ रहा हूँ BJP आदानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रही है आप नरेंदर मोदी जी को प्रोटेक्ट कीजिए मैं आदानी जी पर पूछ रहा हूँ आप आदानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हो आप इसलिए आदानी जी को प्रोटेक्ट कर दे हो क्योंकि आप ही अदानी हो Thank you